दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से। जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं 21 जनवरी साल उन्नीस सौ चौरानवे में रिलीज हुई थी फिल्म गोविंदा की राजा बाबू, और इसी के साथ साथ हम बात करेंगे अनिल कपूर की 25 मार्च उन्नीस सौ चौरानवे में रिलीज हुई थी फिल्म लाडला। साल उन्नीस सौ चौरानवे की दोनों ही बेहतरीन फिल्में हैं। तो इन दोनों फिल्मों के बारे में हम बात करेंगे, जानेंगे इनके बॉक्स ऑफिस कलेक्शन से लेकर इनकी परफॉर्मेंस तक, और साथ ही साथ हम आपको बताने वाले हैं कि इन दोनों फिल्मों ने अपने पहले दिन यानी कि ओपनिंग डे पर कितना बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था और किस फिल्म ने मारी थी बाजी। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। दोस्तों सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ फिल्मों की ऐसी ही जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए सबसे पहले बात करते हैं फिल्म राजा बाबू की। गोविंदा, करिश्मा कपूर, शक्ति कपूर और कादर खान इस फिल्म में मुख्य किरदारों में नजर आए थे। फिल्म के डायरेक्टर थे डेविड धवन। बजट था इस फिल्म का तकरीबन तीन करोड़ रुपए। बात करें ओपनिंग डे की तो अपने पहले ही दिन इस फिल्म ने 50 लाख रुपए की ओपनिंग की थी और बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने तकरीबन साढ़े आठ करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में 16 करोड़ रुपए कमाए थे इस फिल्म ने और फिल्म हुई थी राजा बाबू बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं फिल्म लाडला की। 25 मार्च उन्नीस सौ चौरानवे अनिल कपूर के साथ रवीना टंडन और श्रीदेवी और शक्ति कपूर, प्रेम चोपड़ा मुख्य किरदारों में नजर आए थे। फिल्म के डायरेक्टर थे राज कंवर। बजट था इस फिल्म का तकरीबन चार करोड़ रुपए। बात करें ओपनिंग डे की तो अपने पहले दिन इस फिल्म ने 40 लाख रुपए की कमाई की थी और बॉक्स ऑफिस इंडिया पर सात करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में चौदह करोड़ रुपए की कमाई की थी और फिल्म हुई थी बॉक्स ऑफिस पर हिट। तो दोस्तों यहाँ पे अगर बात करें बाजी की तो गोविंदा की फिल्म राजा बाबू ने बाजी मारी है ओपनिंग डे पर भी और लाइफ टाइम पर भी। तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि दोनों फिल्मों में से सबसे ज़्यादा बढ़िया फिल्म कौन सी है।